सर्वशक्तिमान परमेश्वर के वचनों को सुनने वाले हैं।
भाइयों और बहनों, क्या बाइबल पढ़कर हमें आस्था में प्रवेश नहीं मिला?
हाँ।
क्या हम बाइबल के अनुसार आस्था का अभ्यास नहीं करते हैं?
सही है।
किसी ने भी प्रभु को नहीं देखा है, तो हम अपनी आस्था किस पर आधारित करें? क्या हम उसे बाइबल पर आधारित नहीं करते? बाइबल प्रभु की गवाही है और हमारे पंथ की नींव है।
आमीन।
इन 2000 वर्षों में सभी आस्थावानों ने अपनी आस्था बाइबल पर आधारित की है। इसलिए मैं मानता हूं बाइबल प्रभु की प्रतिनिधि है। प्रभु में विश्वास का अर्थ ही है बाइबल में विश्वास करना।
आमीन।
चाहे कुछ भी हो, हम बाइबल से दूर नहीं जा सकते। आखिर हम बाइबल के बिना पंथ का अभ्यास कैसे करेंगे? क्या वो प्रभु में विश्वास होगा? मुझे बताइए, इस तरह अभ्यास करने में क्या गलत है? कुछ भी नहीं।
भाई और बहनों, बहुत से लोग मानते हैं कि बाइबल प्रभु की प्रतिनिधि है, परमेश्वर की प्रतिनिधि, और प्रभु में विश्वास करने का अर्थ बाइबल में विश्वास करना है। लोग बाइबल को परमेश्वर के समान दर्जा दे देते हैं। ऐसे भी लोग हैं जो परमेश्वर को नहीं मानते, बाइबल को मानते हैं। वे बाइबल को सर्वोच्च मानते हैं और परमेश्वर के स्थान पर बाइबल को रखने का प्रयास भी करते हैं। ऐसे धार्मिक नेता भी हैं जो मसीह को नहीं मानते पर बाइबल को बहुत मानते हैं और दावा करते हैं कि प्रभु के दूसरे अवतरण का उपदेश देने वाले लोग पाखंडी और विधर्मी हैं। यहां ठीक-ठाक मुद्दा क्या है? धार्मिक विश्व केवल बाइबल को ही मानता है, प्रभु के लौटने को नहीं। प्रभु के लौटने पर विश्वास नहीं तो उन्हें कोई नहीं बचा सकता।
सत्य है।
और इससे यह स्पष्ट हो जाता है कि धार्मिक विश्व ऐसा समूह बन चुका है जो परमेश्वर का विरोध करता है, उसे अपना शत्रु मानता है। इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता है कि कई धार्मिक नेता पाखंडी फरीसी ही हैं, जो ये दावा करते हैं कि प्रभु के दूसरे अवतरण का उपदेश देने वाले लोग पाखंडी हैं। वे सभी यीशु विरोधी और अविश्वासी हैं।
बिल्कुल ठीक कहा।
लगता है कि बहुत से लोग जानते ही नहीं कि परमेश्वर में विश्वास रखने का सही अर्थ क्या है। वे इस अस्पष्ट परमेश्वर में अपने विश्वास को परंपरावादी आस्था कहते हैं और बाइबल में विश्वास भी करते हैं। वे अंत के दिनों के देहधारी मसीह को नकार कर उनकी निंदा करते हैं। वे मसीह की बताई किसी भी सच्चाई को सिरे से अनदेखा और नजरअंदाज कर देते हैं।
यहां समस्या क्या है? यह काफी गहरा प्रश्न है।
इस पर गौर करना चाहिए।
जिन दिनों यीशु अपना काम कर रहे थे, क्या यहूदियों का रवैया भी वैसा ही नहीं था? अपना कार्य करने के लिए मसीह के प्रकट होने से पहले हर इंसान की परमेश्वर पर आस्था बाइबल पर थी, सिर्फ बाइबल पर। किसकी आस्था सच्ची थी और किसकी आस्था झूठी थी कोई नहीं बता सकता था कि कौन वास्तव में परमेश्वर की आज्ञा का पालन कर रहा था और कौन उनका विरोध कर रहा था।
सही, सही है।
ऐसा क्यों हुआ कि जब प्रभु यीशु देहधारी हुए और उन्होंने अपना कार्य किया, हर इंसान का खुलासा हो गया? इसी में परमेश्वर का सर्वशक्तिमान होना तथा उनकी बुद्धिमत्ता निहित है। जब सर्वशक्तिमान परमेश्वर अंतिम दिनों के मसीह प्रकट होते हैं और अपना कार्य करते हैं, तो बुद्धिमान कुंवारियां उनकी वाणी सुनते हैं, परमेश्वर के पद चिन्ह देखती हैं, उन्हें परमेश्वर के सिंहासन के सामने लाया जाता है।
आमीन।
जहां तक मूर्ख कुंवारियों का प्रश्न है, वे बाइबल पर जोर देती हैं और पहचान नहीं पाती कि सर्वशक्तिमान परमेश्वर अंतिम दिनों के मसीह ही वास्तव में परमेश्वर हैं। वे प्रकट कर त्याग दी जाती हैं।
हाँ।
अभी के लिए वे अपने तथाकथित विश्वास से अभी भी चिपके हुए हैं, किंतु जब मुसीबतें आएंगी तो वे बिलखते और दांत पीसते हुए समाप्त हो जाएंगे। जो केवल बाइबल से चिपक कर रहते हैं और सत्य को स्वीकार करने में असफल रहते हैं, जो केवल परमेश्वर में विश्वास करते हैं, देहधारी मसीह में नहीं, वे सब अविश्वासी हैं और परमेश्वर उन्हें त्याग देगा।
आमीन।
आमीन।
यही सत्य है।
परमेश्वर के स्वभाव का अपमान नहीं किया जा सकता।
बिल्कुल सही बात।
आइए देखें सर्वशक्तिमान परमेश्वर क्या कहते हैं।
ठीक है, ठीक है, ठीक है।
मैं पढ़ता हूं।
हम्म, पेज 944 खोलें।
एल्डर लियो, आइए एक साथ पढ़ें।
सर्वशक्तिमान परमेश्वर कहते हैं, उस समय से जब बाइबल थी, प्रभु के प्रति लोगों का विश्वास बाइबल के प्रति विश्वास रहा है। यह कहने के बजाय कि लोग प्रभु में विश्वास करते हैं, यह कहना बेहतर है कि वे बाइबल में विश्वास करते हैं। यह कहने की अपेक्षा कि उन्होंने बाइबल पढ़नी आरंभ कर दी है, यह कहना बेहतर है कि उन्होंने बाइबल पर विश्वास करना आरंभ किया है। और यह कहने की अपेक्षा कि वे प्रभु के सामने वापस आ गए हैं, यह कहना बेहतर होगा कि वे बाइबल के सामने वापस आ गए हैं। इस तरह से लोग बाइबल की आराधना ऐसे करते हैं मानो कि ये ईश्वर है, मानो कि ये उनका जीवन रक्त है, और इसे खोना अपने जीवन को खोने के समान होगा।
लोग बाइबल को परमेश्वर के समान ही ऊंचा देखते हैं और कुछ यहां तक भी हैं जो इसे परमेश्वर से भी ऊंचा देखते हैं। यदि लोग पवित्र आत्मा के कार्य के बिना हैं, यदि वे परमेश्वर का एहसास नहीं कर सकते हैं, तो वे जीवन जीते रह सकते हैं। परंतु जैसे ही वे बाइबल को खो देते हैं या बाइबल के प्रसिद्ध अध्यायों और कथनों को खो देते हैं, तो यह ऐसा है मानो उन्होंने अपना जीवन खो दिया हो। उनके लिए मेरे अस्तित्व का दायरा मात्र बाइबल तक ही सीमित है। उनके लिए मैं बस बाइबल के समान ही हूं। बाइबल के बिना मैं भी नहीं हूं और मेरे बिना बाइबल भी नहीं है। वे मेरे अस्तित्व या क्रियाओं पर कोई भी ध्यान नहीं देते, परंतु इसकी बजाय पवित्र शास्त्र के हर एक वचन पर बहुत अधिक विशेष ध्यान देते हैं। और उनमें से कई एक तो यहां तक मानते हैं कि मुझे मेरी चाहत के अनुसार ऐसा कुछ भी नहीं करना चाहिए जब तक वो पवित्र शास्त्र के द्वारा पहले से बताया गया ना हो। वे पवित्र शास्त्र को बहुत अधिक महत्व देते हैं। ये कहा जा सकता है कि वे वचनों और उक्तियों को बहुत अधिक महत्वपूर्ण तरीकों से देखते हैं। इस हद की हर एक वचन जो मैं बोलता हूं उसकी तुलना बाइबल के पदों के साथ करते हैं और उसका उपयोग मुझे दोषी ठहराने के लिए करते हैं। वे जिसकी खोज कर रहे हैं वो मेरे अनुकूल होने का रास्ता या ढंग नहीं है, या सत्य के अनुकूल होने का रास्ता नहीं है, बल्कि बाइबल के वचनों की अनुकूलता में होने का रास्ता है। और वे विश्वास करते हैं कि कोई भी बात जो बाइबल के अनुसार नहीं है, बिना किसी अपवाद के मेरा कार्य नहीं है। क्या ऐसे लोग फरीसियों के कर्तव्यनिष्ठ वंशज नहीं हैं? यहूदी फरीसी यीशु को दोषी ठहराने के लिए मूसा की व्यवस्था का उपयोग करते थे। उन्होंने उस समय के यीशु के अनुकूल होने की खोज नहीं की, बल्कि उस व्यवस्था और नियम का पालन इतनी कर्मठता से और इस हद तक किया कि अंततः उन्होंने निर्दोष यीशु को क्रूस पर चढ़ा दिया। उस पर पुराने नियम की व्यवस्था का पालन न करने और मसीहा न होने का दोष मढ़ दिया। उनका सार तत्व क्या था? क्या यह ऐसा नहीं था कि उन्होंने सत्य के अनुकूल होने के मार्ग की खोज नहीं की? वे पवित्र शास्त्र के हर एक वचन से ग्रस्त हो गए, जबकि मेरी इच्छा और मेरे कार्य के चरणों और कार्य की विधियों पर कोई भी ध्यान नहीं दिया। ये वो लोग नहीं थे जो सत्य को खोज रहे थे, बल्कि ये वो लोग थे जो कठोरता से पवित्र शास्त्र का पालन करते थे। ये परमेश्वर में विश्वास करने वाले लोग नहीं थे, बल्कि ये वो लोग थे जो बाइबल में विश्वास करते थे। दरअसल वे बाइबल के रक्षक थे। बाइबल के हितों की सुरक्षा करने और बाइबल की प्रतिष्ठा को बनाए रखने और बाइबल की ख्याति को बचाने के लिए वे यहां तक गिर गए कि उन्होंने दयालु यीशु को भी क्रूस पर चढ़ा दिया।
ये उन्होंने सिर्फ बाइबल की रक्षा करने के लिए और लोगों के हृदय में बाइबल के हर एक वचन के स्तर को बनाए रखने के लिए ही किया। इस प्रकार उन्होंने यीशु को निंदित करने के लिए अपने भविष्य और प्रायश्चित हेतु पाप बलि को त्यागना बेहतर समझा, जो पवित्र शास्त्र के सिद्धांत के अनुसार नहीं था। क्या वे पवित्र शास्त्र के हर एक वचन को खुश करने वाले नौकर नहीं थे? और आज के लोगों के विषय में क्या कहें? मसीह सत्य को बताने के लिए आए हैं, फिर भी वे निश्चय ही स्वर्ग में प्रवेश प्राप्त करने और अनुग्रह को पाने के लिए उसे मनुष्य के मध्य में से बाहर निकाल देंगे। वे निश्चय ही बाइबल के हितों की सुरक्षा करने के लिए सत्य के आगमन को भी नकार देंगे। और निश्चय ही मसीह के वापस देह में आने के कारण उसे बाइबल के अनंत काल के अस्तित्व को सुनिश्चित करने के लिए सूली पर चढ़ा देंगे। कैसे मनुष्य मेरे उद्धार को ग्रहण कर सकता है जब उसका हृदय इतना अधिक द्वेष से भरा है और मेरे प्रति उसका स्वभाव ही इतना विरोध से भरा है?
आमीन।
आज सभा में जो भी बातें हुई, मैं बहुत धन्य हूँ।
भाइयों और बहनों, सर्वशक्तिमान परमेश्वर के वचनों को पढ़कर आइए मिलकर विचार करें। प्रभु में विश्वास रखने का मतलब क्या है? बाइबल में विश्वास क्या है? बाइबल और प्रभु के बीच क्या संबंध है? पहले कौन आया, बाइबल या प्रभु?
निश्चित रूप से प्रभु
प्रभु पहले आए।
तो फिर कौन है जो उद्धार का कार्य करता है?
परमेश्वर उद्धार का कार्य करते हैं।
तो क्या बाइबल प्रभु के कार्य की जगह ले सकती है?
नहीं ले सकती।
क्या बाइबल प्रभु का प्रतिनिधित्व कर सकती है?
नहीं कर सकती।
यदि लोग बाइबल पर अंधविश्वास करें तो क्या वे परमेश्वर पर विश्वास कर सकते हैं?
नहीं कर सकते।
क्या बाइबल का अनुसरण करना परमेश्वर के वचन का अभ्यास करने जैसा है? क्या बाइबल का अनुसरण करना प्रभु का अनुसरण करना है?
नहीं,
ऐसा नहीं है।
यदि लोग बाइबल को हर चीज से पहले रखें तो क्या इसका मतलब यह है कि वो प्रभु को महान मानकर उनकी आराधना करते हैं? कोई भी इन मुद्दों के सत्य को नहीं देखता है। हजारों सालों से लोग बाइबल की अंधवत आराधना करते आ रहे हैं और बाइबल को प्रभु जैसा दर्जा दिया गया है। कुछ लोग तो बाइबल का उपयोग प्रभु की जगह भी करते हैं।
हाँ।
लेकिन कोई भी प्रभु को सच में नहीं जानता और उनके प्रति आज्ञाकारी नहीं है।
हाँ।
फरीसियों ने बाइबल का अनुसरण किया, फिर भी उन्होंने प्रभु यीशु को सूली पर चढ़ा दिया।
ये सही है।
मुद्दा क्या था? क्या बाइबल को समझने का मतलब परमेश्वर को जानना है? क्या बाइबल का अनुसरण करने का मतलब परमेश्वर का अनुसरण है? फरीसी बाइबल की टीकाओं के विशेषज्ञ थे, लेकिन परमेश्वर को नहीं जानते थे। इसके बजाय उन्होंने प्रभु यीशु को सूली पर चढ़ा दिया, जिन्होंने सत्य व्यक्त किया और छुटकारा दिलाने का कार्य किया।
ये सही है।
क्या हम वाकई भूल गए हैं?
परमेश्वर को जानने का मतलब क्या है? क्या बाइबल की व्याख्या करना और उसके ज्ञान को समझना परमेश्वर को जानना है? ऐसा है तो फरीसियों ने प्रभु यीशु की निंदा क्यों की, जबकि उसी समय उन्होंने बाइबल की व्याख्या भी की थी?
इन्होंने जो भी कहा सोचने लायक।
इस बात की कुंजी की क्या कोई सच में परमेश्वर को जानकर उनकी आज्ञा मानता है, यह है कि क्या कोई देहधारी मसीह को जानता और उनकी आज्ञा का पालन करता है या नहीं।
आमीन।
देहधारी परमेश्वर समस्त मानव जाति को प्रकाशित करते हैं और अधिकांश लोग इसे महसूस नहीं कर पाते। फरीसियों पर प्रभु यीशु का श्राप प्रमाण है कि परमेश्वर धार्मिकता के साथ एक जैसा व्यवहार करते हैं।
आमीन। परमेश्वर को धन्यवाद।
सही कहा।
परमेश्वर अपमान नहीं
परमेश्वर अपमान नहीं सहता।
यदि कोई
पूरी तरह सहमत हूँ।
प्रभु की आज्ञा का पालन नहीं करता है, केवल बाइबल में अंधविश्वास करता है, तो उसे ईश्वर का अनुमोदन नहीं मिलेगा।
हाँ।
हाँ।
यदि आस्था पूरी तरह से बाइबल के पालन में हो और दिल में प्रभु के लिए स्थान ना हो, यदि वे प्रभु को महान मानकर उनकी आराधना नहीं कर सकते हो, परमेश्वर के मार्गदर्शन का पालन नहीं कर सकते हो, तो आप ही बताइए, क्या ऐसा मनुष्य एक पाखंडी फरीसी नहीं है?
हाँ हाँ सही, इन्होंने बिल्कुल तो सही कहा।
क्या ऐसा मनुष्य मसीह विरोधी नहीं है?
निश्चित रूप से।
यदि मनुष्य केवल बाइबल से चिपका रहता है तो इसका मतलब यह नहीं उसने सत्य पा लिया है। बाइबल का अंधवत अनुसरण करना गलत है।
हाँ।
इससे प्रभु का अनुमोदन नहीं मिलेगा।
सही, सही है, बिल्कुल सही।
परमेश्वर देहधारी हो चुके हैं और सत्य व्यक्त कर चुके हैं मनुष्य को शुद्ध करने और शैतान के प्रभाव से मुक्त करने के लिए।
परमेश्वर को धन्यवाद।
ताकि वे परमेश्वर की आज्ञा का पालन कर सकें, उसका उद्धार हो सके।
आमीन।
ये ही देहधारी परमेश्वर के कार्य का उद्देश्य है।
आमीन।
हमारे विश्वास की कुंजी सत्य को तलाशना और प्रभु के वचनों का अभ्यास और अनुभव करना है। केवल इसी प्रकार हम पवित्र आत्मा के कार्य और प्रभु को जानेंगे।
आमीन।
परमेश्वर को धन्यवाद।
तब हम प्रभु से डरेंगे और उन्हें दिलों में महिमा मंडित करेंगे। हमें उन पर सच्चा विश्वास होगा, उनकी आज्ञा का पालन करेंगे। प्रभु में हमारे विश्वास का यही सच्चा अर्थ है।
आमीन।
इसी तरह हमें परमेश्वर का अनुमोदन प्राप्त होगा।
आमीन।
परमेश्वर का
परमेश्वर को धन्यवाद।
मैंने तो ये कभी सुना भी नहीं था।
परमेश्वर को धन्यवाद।
इससे हर कोई साफ साफ देख सकता है कि बाइबल में विश्वास करना परमेश्वर में विश्वास करना नहीं है।
हाँ, सही कहा, अब हम समझ गए कि बाइबल में विश्वास करना परमेश्वर में विश्वास करना नहीं है।
सही कहा।
तो परमेश्वर और बाइबल के बीच संबंध क्या है?
इस बारे में हमें बताइए ना, हम जानना चाहते हैं।
हम्म, इस बारे में प्रभु यीशु ने साफ कहा है। कृपया यूहन्ना के सुसमाचार अध्याय पांच छंद उनतालीस चालीस पर जाएं।
धर्म ग्रंथ खोजें, क्योंकि तुम सोचते हो कि उनमें शाश्वत जीवन है और वे वे हैं जो मेरे बारे में गवाही देते हैं, और तुम मेरे पास नहीं आओगे कि तुम जीवन पा सको।
आमीन। सही है, यही है। प्रभु यीशु के वचनों से यह बहुत स्पष्ट है कि बाइबल परमेश्वर की केवल एक गवाही है। वह अतीत में किए गए परमेश्वर के कार्य का अभिलेख मात्र है।
हाँ।
बाइबल परमेश्वर का प्रतिनिधित्व नहीं करती। बाइबल में परमेश्वर के वचनों और कार्य का सीमित ब्यौरा है। परमेश्वर के वचनों और कार्य का सीमित ब्यौरा उनका प्रतिनिधि कैसे होगा?
सही है।
परमेश्वर सृष्टिकर्ता हैं, वह सभी चीजों के स्वामी हैं।
आमीन।
परमेश्वर का जीवन असीम और अक्षय है।
आमीन।
परमेश्वर की विपुलता और महानता की ताह मनुष्य कभी नहीं पा सकता।
आमीन।
सही है, बिल्कुल।
सही है,
और बाइबल में पाए जाने वाले परमेश्वर के वचनों और कार्य का सीमित अभिलेख परमेश्वर के जीवन के विशाल समुद्र की केवल एक बूंद है। बाइबल परमेश्वर की प्रतिनिधि कैसे हो सकती है? बाइबल परमेश्वर के बराबर आखिर कैसे हो सकती है?
हाँ, ये सही है।
परमेश्वर मनुष्य को बचाते हैं, क्या बाइबल ऐसा कर सकती है?
नहीं, नहीं कर सकती।
परमेश्वर सत्य व्यक्त कर सकते हैं, क्या बाइबल ऐसा कर सकती है?
बिल्कुल नहीं।
परमेश्वर मनुष्य को प्रबुद्धता दे सकते हैं, उसका मार्गदर्शन कर सकते हैं, क्या बाइबल ऐसा कर सकती है?
निश्चित रूप से नहीं।
बिल्कुल नहीं। तो बाइबल परमेश्वर का प्रतिनिधित्व नहीं कर सकती है।
आमीन।
मनुष्य बाइबल को परमेश्वर के बराबर रखता है और सोचता है कि बाइबल परमेश्वर की प्रतिनिधि है। क्या यह परमेश्वर के महत्व को कम करना और ईश निंदा नहीं है? यदि मनुष्य परमेश्वर के कार्य के स्थान पर बाइबल का उपयोग करता है तो यह परमेश्वर से विश्वासघात है।
हाँ,
सही कहा।
हाँ, सही कह रहे हैं।
परमेश्वर परमेश्वर है और बाइबल बाइबल है।
आमीन।
बाइबल परमेश्वर की प्रतिनिधित्व नहीं, वो परमेश्वर के कार्य का स्थान नहीं ले सकती।
हाँ।
बाइबल परमेश्वर के कार्य का अभिलेख मात्र है। बाइबल में परमेश्वर के वचन सत्य है। उनके जीवन स्वभाव की अभिव्यक्ति परमेश्वर की इच्छा दर्शा सकते हैं, लेकिन परमेश्वर के कार्य का हर चरण केवल उसके युग के दौरान मानव जाति के लिए परमेश्वर की इच्छा का प्रतिनिधि है। वे अन्य युगों में परमेश्वर के वचनों और कार्य का प्रतिनिधित्व नहीं करते हैं। क्या अब आप सबको यह समझ आ गया है?
हाँ,
बिल्कुल समझ में
हमें सब समझ परमेश्वर को धन्यवाद।
परमेश्वर को धन्यवाद।
मैं जितना सुनते जा रही हूँ उतना साफ होता जा रहा है।
ये सही है। केवल अब जाकर मैंने इन सभी बातों को अच्छे से समझा है। बाइबल में विश्वास प्रभु में विश्वास के समान नहीं है। प्रभु में विश्वास की कुंजी है उनके वचन का विश्वास और अनुभव, और उनके वचनों को जानना, प्रभु के पथ पर चलना, उनका अनुमोदन पाना।
हाँ।
परमेश्वर को धन्यवाद। पहले मुझे हमेशा लगता था कि प्रभु में विश्वास के लिए बाइबल का ज्ञान जरूरी है। मैं जितना बाइबल के ज्ञान को समझूंगी उतना परमेश्वर में मेरा विश्वास होगा। लेकिन मैंने सबसे महत्वपूर्ण चीज की उपेक्षा कर दी, जो कि प्रभु के पथ का अनुसरण करने की योग्यता है।
हाँ, है।
क्या मैं इस तरह फरीसियों जैसी नहीं बन गई?
मेरे भाइयों, आज मैंने आपकी बातचीत से बहुत कुछ सीखा है।
हाँ।
मुझे इससे बहुत कुछ मिला है।
इतना तो अपनी आस्था के पिछले दस वर्षों में भी नहीं पाया था।
परमेश्वर को धन्यवाद।
सही है।
परमेश्वर को धन्यवाद। ये परमेश्वर का मार्गदर्शन है।
हाँ।
हाँ।
बाइबल के अंदर की कहानी को देखते हैं जिससे हम सर्वशक्तिमान परमेश्वर के अंश को देखेंगे।
ठीक है।
ठीक है।
सर्वशक्तिमान परमेश्वर कहते हैं, बाइबल की सच्चाई को कोई नहीं जानता कि ये परमेश्वर के कार्य के ऐतिहासिक अभिलेख और परमेश्वर के कार्य के पिछले दो चरणों की गवाही से बढ़कर और कुछ नहीं है, और तुम्हें परमेश्वर के कार्यों के लक्ष्यों की कोई समझ नहीं देता है। जिस किसी ने बाइबल को पढ़ा है वो जानता है कि ये व्यवस्था के युग और अनुग्रह के युग के दौरान परमेश्वर के कार्य के दो चरणों को ओल्ड टेस्टामेंट इज़राइल के इतिहास और सृष्टि के समय से लेकर व्यवस्था के अंत तक यहोवा के कार्य का कालक्रम से अभिलेखन करता है। न्यू टेस्टामेंट पृथ्वी पर यीशु के कार्य को, जो चार सुसमाचारों में है, और साथ ही पौलुस के कार्य को भी अभिलिखित करता है। क्या वे ऐतिहासिक अभिलेखन नहीं है? जो कुछ उन्होंने दर्ज किया है, ऐसा कहा जा सकता है कि वह उनकी शिक्षा और मनुष्य की चारित्रिक योग्यता के स्तर के अनुसार था। जो कुछ उन्होंने दर्ज किया था वे मनुष्यों के अनुभव थे और प्रत्येक के पास दर्ज करने या लिखने और जानने के लिए अपने स्वयं के माध्यम थे और प्रत्येक का लिखित दस्तावेज अलग था। इस प्रकार यदि तुम ईश्वर के रूप में बाइबल की आराधना करते हो तो तुम बहुत ज्यादा नासमझ और मूर्ख हो। तुम आज के लिए परमेश्वर के वचनों को क्यों नहीं खोजते हो? केवल परमेश्वर का कार्य ही मनुष्य को बचा सकता है। बाइबल मनुष्य को नहीं बचा सकती। यह हजारों सालों से बिल्कुल भी नहीं बदली है। और यदि तुम बाइबल की आराधना करते हो तो तुम पवित्र आत्मा के कार्य को कभी प्राप्त नहीं करोगे। लोग धुन और विश्वास के साथ बाइबल के समीप जाते हैं और बाइबल की भीतरी कहानी या सार के बारे में कोई भी पूरी तरह से स्पष्ट नहीं हो सकता है। इस प्रकार यह परिणाम है कि आज जब बाइबल की बात आती है तो लोगों के पास अभी भी जादुई गिरी का एक अवर्णनीय एहसास है और उससे भी बढ़कर उसके बारे में उन्हें धुन लगी है और उस पर विश्वास करते हैं। बाइबल में ऐसे अंधे विश्वास के साथ, बाइबल में ऐसे भरोसे के साथ उनमें पवित्र आत्मा के कार्य को खोजने की कोई इच्छा नहीं होती है। लोगों की अवधारणाओं के अनुसार वे सोचते हैं कि केवल बाइबल ही पवित्र आत्मा के कार्य को ला सकती है। केवल बाइबल में ही वे परमेश्वर के पदचिन्हों को खोज सकते हैं। केवल बाइबल में ही परमेश्वर के कार्य के रहस्य छिपे हुए हैं। केवल बाइबल, ना कि अन्य पुस्तकें या लोग, परमेश्वर के बारे में हर बात को और उनके कार्य की संपूर्णता को स्पष्ट कर सकती है।
बाइबल स्वर्ग के कार्य को पृथ्वी पर ला सकती है और बाइबल युगों का आरंभ और अंत दोनों कर सकती है। इन अवधारणाओं के साथ पवित्र आत्मा के कार्य को खोजने की ओर लोगों का कोई झुकाव नहीं होता। अतः इस बात से बेपरवाह के अतीत में बाइबल लोगों के लिए कितनी मददगार थी, ये परमेश्वर के नवीनतम कार्य के लिए एक बाधा बन गई है। बाइबल के बिना लोग अन्य स्थानों पर परमेश्वर के पदचिन्हों को खोज सकते हैं। फिर भी आज उसके कदमों को बाइबल के द्वारा रोक लिया गया है और उनके नवीनतम कार्य को बढ़ाना दुगना कठिन और एक कठिन संघर्ष बन गया है। यह सब बाइबल के प्रसिद्ध अध्यायों एवं कथनों और साथ ही बाइबल की विभिन्न भविष्यवाणियों की वजह से है। बाइबल लोगों के मनों में एक आदर्श बन चुकी है। ये उनके मस्तिष्कों में एक पहेली बन चुकी है। वे मात्र ये विश्वास करने में असमर्थ हैं कि परमेश्वर बाइबल से अलग भी काम कर सकते हैं। वे मात्र ये विश्वास करने में असमर्थ हैं कि लोग बाइबल के बाहर भी परमेश्वर को पा सकते हैं। और वे ये बिल्कुल भी विश्वास करने में सक्षम नहीं हैं कि परमेश्वर अंतिम कार्य के दौरान बाइबल से दूर जा सकते हैं और एक नए सिरे से शुरू कर सकते हैं। ये लोगों के लिए अकल्पनीय है। वे इस पर विश्वास नहीं कर सकते और ना ही वे इसकी कल्पना कर सकते हैं। परमेश्वर के नए कार्य को स्वीकार करने में बाइबल एक बहुत बड़ी बाधा बन चुकी है और इसने इस कार्य का विस्तार करना और कठिन बना दिया है।
हाँ।
पृष्ठ संख्या 951 खोलें। एल्डर ल्यू, आप इस अंश को पढ़ें।
हम्म, ठीक है।
परमेश्वर को धन्यवाद।
आखिरकार कौन बड़ा है, परमेश्वर या बाइबल? परमेश्वर का कार्य बाइबल के अनुसार क्यों होना चाहिए? क्या ऐसा हो सकता है कि परमेश्वर को बाइबल से आगे बढ़ने का कोई अधिकार नहीं है? क्या परमेश्वर बाइबल से दूर नहीं जा सकता है और अन्य काम नहीं कर सकता है? यीशु और उनके शिष्यों ने शब्द का पालन क्यों नहीं किया? यदि उसे शब्द का पालन करना होता और पुराने नियम की आज्ञाओं के अनुसार अभ्यास करना होता, तो आने के बाद यीशु ने शब्द का पालन क्यों नहीं किया? बल्कि इसके बजाय उन्होंने पांव धोए, सिर को ढका, रोटी तोड़ी और दाखरस पिया। क्या ये सब पुराने नियम की आज्ञाओं से अनुपस्थित नहीं हो गए हैं? यदि यीशु पुराने नियम का सम्मान करते तो उन्होंने इन सिद्धांतों का अनादर क्यों किया? आपको जानना चाहिए कि पहले कौन आया था, परमेश्वर या बाइबल?
शब्द का प्रभु होते हुए क्या वे बाइबल के भी प्रभु नहीं हो सकते हैं?
आमीन। आमीन। हम्म परमेश्वर को धन्यवाद। भाई और बहनों, इस संदर्भ में सत्य को ढूंढना और खोजना कि क्या बाइबल परमेश्वर की प्रतिनिधि है और दोनों के बीच क्या संबंध है, अत्यंत महत्वपूर्ण है।
सही है।
सबसे पहले यह जानिए परमेश्वर किस प्रकार का परमेश्वर है।
परमेश्वर सभी चीजों का सृष्टिकर्ता और शासक है।
परमेश्वर सर्वशक्तिशाली और बुद्धिमान है।
परमेश्वर चमत्कारिक चमत्कारिक और अथाह है।
परमेश्वर एक और एकमात्र है।
परमेश्वर सभी चीजों का शासक है।
हाँ, परमेश्वर ही सर्वशक्तिमान है, जो है, जो था और रहेगा।
आमीन।
केवल परमेश्वर ही मानव जाति को बचा सकता है। वही मानव जाति का भाग्य निर्धारित कर सकता है।
आमीन।
इस सत्य को सभी मानते हैं। आइए अब हम विचार करें, बाइबल आखिर कैसे बनी थी?
ओह, हमने अभी अभी इस पर बातचीत की। जब परमेश्वर ने अपना कार्य पूरा कर लिया होगा तो उनके द्वारा इस्तेमाल किए गए मनुष्यों ने अपनी गवाहियां और अनुभव लिखे। और ये गवाहियां और अनुभव बाद में बाइबल में संकलित किए गए।
सही है। इसलिए हम यकीन के साथ कह सकते हैं, बाइबल केवल परमेश्वर के अतीत में किए गए कार्य का अभिलेख है। यह गवाही से अधिक कुछ नहीं है।
हाँ।
बाइबल परमेश्वर की प्रतिनिधि नहीं, वह परमेश्वर का स्थान नहीं ले सकती।
आमीन।
यदि मनुष्य का विश्वास केवल बाइबल पर आधारित है, परमेश्वर के कार्य पर नहीं, तो उसे कभी भी पवित्र आत्मा का कार्य प्राप्त नहीं होगा और बचाया नहीं जाएगा। मैं ऐसा क्यों कहता हूं? क्योंकि परमेश्वर का उद्धार कार्य लगातार चल रहा है।
सही है।
इसलिए हमें परमेश्वर के कार्य के एक या दो चरणों पर आसक्त नहीं होना चाहिए।
हाँ।
हमें परमेश्वर के कार्य का तब तक पालन करना चाहिए जब तक वो मनुष्य जाति को बचाने का काम पूरा न कर लें। इसी तरह से हमें पूर्ण उद्धार प्राप्त होगा। हम मानव जाति की सुखद मंजिल प्राप्त करेंगे।
आमीन। परमेश्वर का बहुत बहुत धन्यवाद। हम सच में धन्य हो गए।
परमेश्वर की प्रबंधन योजना में कार्य के तीन चरण शामिल हैं। व्यवस्था के युग, अनुग्रह के युग और राज्य के युग का कार्य, तीनों शामिल हैं। हर कोई समझता है कि व्यवस्था का युग वह युग था जब परमेश्वर ने मनुष्य के जीवन का मार्गदर्शन किया। अनुग्रह का युग तब था जब परमेश्वर ने छुटकारा दिलाने का कार्य किया। प्रभु यीशु को सूली पर लटकाया गया था ताकि मानव जाति को शैतान से छुटकारा मिले, उन्हें पापों के लिए क्षमा किया जाए और उन्हें परमेश्वर के सामने आने, प्रार्थना और बातचीत करने योग्य बनाया जाए।
हाँ।
जहां तक राज्य के युग में न्याय के कार्य का सवाल है, यही वो कार्य है जो समस्त मानव जाति को अच्छी तरह से शुद्ध करने, बचाने और परिपूर्ण करने के लिए है। अगर मानव जाति केवल व्यवस्था के युग और अनुग्रह के युग के कार्य से गुजरे, लेकिन अंतिम दिनों में परमेश्वर के न्याय को स्वीकार ना करे, तो वह परमेश्वर के द्वारा बचाई नहीं जाएगी, जीती नहीं जाएगी।
जरा सोचो ऐसा क्यों है। एक पल के लिए विचार करें। अनुग्रह के युग में प्रभु यीशु का कार्य केवल मानव जाति को छुटकारा दिलाना था। परमेश्वर में विश्वास करने से हमें पापों से माफ किए जाने, परमेश्वर से प्रार्थना करने और अनुग्रह के आनंद की अनुमति मिली। लेकिन हम इस युग में शुद्धता हासिल करने में असफल रहे। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि हम अंदर से पापी स्वभाव के हैं और हम अक्सर पाप करते हैं, परमेश्वर का विरोध करते हैं।
सही है।
प्रभु यीशु ने वादा किया कि वे वापस आएंगे और सभी सत्यों को व्यक्त करेंगे जो अंतिम दिनों में मानव को बचाते हैं, ताकि परमेश्वर की वाणी सुनने वालों और उनके सामने आने वालों को शुद्ध किया जाए।
आमीन।
ठीक जैसे कि प्रभु यीशु ने भविष्यवाणी की, अभी भी मेरे पास कहने के लिए बहुत सी बातें हैं, लेकिन अभी तुम उन्हें सहन नहीं कर सकते हो। हालांकि जब वो सत्य का आत्मा आएगा तो वो सच्चाई की ओर तुम्हारा मार्गदर्शन करेगी,
क्योंकि वह स्वयं कुछ नहीं बोलेगी,
बल्कि वह जो कुछ भी सुनेगी उसके बारे में वह तुम्हें बताएगी।
वह तुम्हें होने वाली घटनाओं के बारे में बताएगी।
आमीन।
आमीन।
परमेश्वर को धन्यवाद।
धन्यवाद।
सर्वशक्तिमान परमेश्वर के वचन और कार्य यूहन्ना के छंद की संपूर्ण पूर्ति है। जब वो सत्य का आत्मा आएगा तो वो सच्चाई की ओर तुम्हारा मार्गदर्शन करेगा।
आमीन।
तो सर्वशक्तिमान परमेश्वर प्रभु यीशु की वापसी है।
आमीन।
सर्वशक्तिमान परमेश्वर अंतिम दिनों में न्याय के कार्य में उन सभी को शुद्ध करने व पूर्ण बनाने में लगे हैं जो उनके सिंहासन के समक्ष आ गए हैं, यानी कि उन बुद्धिमान कुंवारियों को पूर्ण कर रहे हैं जो उनकी वाणी सुनकर विजयी होने के लिए उनके पास आई हैं, ताकि उन्हें परमेश्वर के राज्य में लाएं।
आमीन। कितनी अच्छी बात है, हम कितने खुशनसीब है, परमेश्वर हमारे साथ है।
बहुत अच्छी बात है। बिल्कुल।
परमेश्वर उद्धार कार्य को तीन चरणों में पूरा करते हैं। इससे पता चलता है कि परमेश्वर हमेशा मानव जाति का मार्गदर्शन और उसे बचाने का कार्य करते रहते हैं। परमेश्वर के कार्य का हर चरण पिछले चरण से उन्नत और गहरा होता है और बाइबल परमेश्वर का अनुसरण करने के लिए एक आवश्यक किताब मात्र है। मानव जाति के मार्गदर्शन के लिए बाइबल परमेश्वर का कार्य नहीं कर सकती।
आमीन।
आमीन।
सही है। बाइबल परमेश्वर के कार्यों का अभिलेख है। जब परमेश्वर ने एक कार्य पूरा किया तो मनुष्य ने उनके वचनों और कार्य को बाइबल में संकलित किया।
सही है।
हालांकि बाइबल मनुष्य के विश्वास के लिए अपरिहार्य है, किंतु केवल पवित्र आत्मा के कार्य को पाकर ही मनुष्य बाइबल और सत्य को समझ सकता है। यही सत्य है।
हाँ।
हाँ।
इसलिए परमेश्वर के विश्वास के लिए हमें मेमने के पदचिन्हों को देखना होगा। परमेश्वर के अंतिम दिनों के न्याय का अनुसरण करना होगा। केवल इसी तरह हम पवित्र आत्मा के कार्य और परिपूर्णता को प्राप्त कर सकते हैं।
आमीन।
अगर हम अंतिम दिनों के परमेश्वर के वचनों और कार्य को स्वीकार नहीं करते तो हमें शुद्ध नहीं किया जा सकता, ना ही बचाया जा सकता है।
सही है।
दरअसल यदि परमेश्वर के सभी वचन बाइबल में अभिलिखित कर लिए गए होते, तब भी पवित्र आत्मा के कार्य के बिना हम परमेश्वर के वचन को समझने और जानने में असमर्थ होते। सत्य को समझने के लिए परमेश्वर के वचनों का अनुभव करना जरूरी है। हमें पवित्र आत्मा की प्रबुद्धता और रोशनी प्राप्त होगी। केवल इसी प्रकार हम परमेश्वर के वचनों को समझ सकते हैं, सत्य की वास्तविकता में प्रवेश कर सकते हैं और परमेश्वर के द्वारा सिद्ध किए जा सकते हैं।
आमीन।
हम इसी तरह से परमेश्वर तक पहुंच सकते हैं।
हमें एक और बात समझ लेनी चाहिए। एक विश्वासी के रूप में हमारे उद्धार की कुंजी क्या है? क्या आप बता सकते हैं?
पवित्र आत्मा का कार्य।
बिल्कुल सही, पवित्र आत्मा का कार्य, पवित्र आत्मा द्वारा परिपूर्णता कुंजी है।
आमीन।
पवित्र आत्मा कौन है?
निश्चित रूप से वो परमेश्वर स्वयं है।
बिल्कुल, पवित्र आत्मा स्वयं परमेश्वर है।
आमीन।
बाइबल अतीत में परमेश्वर के कार्य का अभिलेख मात्र है, तो ये परमेश्वर का स्थान कैसे ले सकती है?
नहीं ले सकती है।
नहीं ले सकती।
इसलिए जैसा मैंने कहा, केवल परमेश्वर ही मनुष्य को बचा सकते हैं। बाइबल मनुष्य को बचाने में असक्षम है।
आमीन।
यदि हम केवल बाइबल का अनुसरण करते हैं और परमेश्वर के अंतिम दिनों के वचनों और कार्यों को स्वीकार नहीं करते हैं, तो याद रखिए हमें त्याग दिया जाएगा।
सही है।
व्यवस्था के युग में बहुत सारे लोग थे जो प्रभु यीशु के कार्य को स्वीकार नहीं कर पाए, उन्हें हटा दिया गया। जो सर्वशक्तिमान परमेश्वर के अंतिम दिनों के कार्य को स्वीकार नहीं करते, उन्हें भी त्याग दिया जाएगा और हटा दिया जाएगा। यह कहा जा सकता है कि मनुष्य अंधे हैं और परमेश्वर को नहीं जानते हैं। उनके लिए बस बचता है तो आपदाओं को सहना।
हम्म। अंतिम दिनों में सर्वशक्तिमान परमेश्वर द्वारा किया गया न्याय का कार्य ही मानव जाति को बचाने के लिए उनकी प्रबंधन योजना का मुख्य कार्य है। यह मानव जाति को शुद्ध करने, बचाने और परिपूर्ण करने का अंतिम चरण भी है।
सही है।
इसलिए यदि विश्वासी बाइबल में वर्णित कार्यों के केवल दो चरणों तक ही सीमित रहते हैं, लेकिन अंतिम दिनों में मसीह द्वारा किए शुद्धिकरण और उद्धार को स्वीकार नहीं करते, वे कभी भी परमेश्वर के राज्य में प्रवेश नहीं करेंगे। चाहे कितने ही सालों तक इनका परमेश्वर पर विश्वास रहा हो, वह सब शून्य हो जाएगा, क्योंकि जो सर्वशक्तिमान परमेश्वर के उद्धार को अस्वीकार करते हैं वो सब पाखंडी फरीसी हैं। इस बारे में तो बिल्कुल भी संशय नहीं है। भले फरीसियों ने बाइबल के आधार पर प्रभु यीशु को अस्वीकार कर दिया और अंतिम दिनों में पादरियों और एल्डर ने बाइबल के आधार पर सर्वशक्तिमान परमेश्वर के कार्य को अस्वीकार किया, लेकिन उनके तर्क ठहरते नहीं हैं, क्योंकि वो अपने तर्कों को परमेश्वर के वचनों पर नहीं, बाइबल पर आधारित करते हैं।
हम्म।
हाँ।
हाँ।
और जहां परमेश्वर का प्रश्न है, चाहे किसी के पास कितने कारण हो, जो सर्वशक्तिमान परमेश्वर के अंतिम दिनों के कार्य को स्वीकार नहीं करता, वो धोखेबाज है।
आमीन।
आमीन।
परमेश्वर की निगाह में वे सब कुकर्मी हैं। परमेश्वर उन्हें कभी भी अंगीकार नहीं करेंगे। अंतिम दिनों के परमेश्वर के कार्य द्वारा उजागर हुए इन ईसा विरोधियों और अविश्वासियों को आने वाली आपदाओं के दंड को विलाप करते हुए सहना पड़ेगा। परमेश्वर के द्वारा उन्हें हमेशा के लिए हटाया जा चुका है और उन्हें दोबारा कभी भी परमेश्वर को देखने का मौका, उनका अनुमोदन प्राप्त करने का मौका नहीं मिलेगा।
हाँ, सही है। हाँ, मैं सहमत हूँ इस बात से। तुम्हारा क्या ख्याल है?
यहाँ हम एक तथ्य समझ सकते हैं, बाइबल परमेश्वर का प्रतिनिधित्व नहीं कर सकती।
सही है।
परमेश्वर के कार्य का स्थान नहीं ले सकती।
आमीन।
परमेश्वर परमेश्वर हैं और बाइबल बाइबल हैं।
आमीन।
परमेश्वर को धन्यवाद।
क्योंकि हम परमेश्वर में विश्वास करते हैं, हमें अवश्य परमेश्वर के कार्य का अनुभव, उनके कार्य की गति का अनुसरण करना चाहिए। हमें अवश्य अंतिम दिनों के परमेश्वर के वचनों को खाना और पीना चाहिए और परमेश्वर द्वारा व्यक्त सभी सत्य स्वीकार कर उनका अनुसरण करना चाहिए।
आमीन।
यही ईश्वर में विश्वास करने का सही अर्थ है।
आमीन।
आमीन।
परमेश्वर हम कितने खुशनसीब है।
परमेश्वर को धन्यवाद। हर बार जब कार्य के लिए परमेश्वर देहधारी बनते हैं तो उन्हें उन लोगों को त्यागना पड़ता है जो केवल बाइबल का अनुसरण करते हैं और आज्ञा पालन नहीं कर पाते। इसलिए हम विश्वास के साथ कह सकते हैं कि परमेश्वर पर विश्वास बाइबल से मेल खाना चाहिए। बाइबल ईश्वर का प्रतिनिधित्व करती है, ये भ्रांतिपूर्ण है। ऐसे दावे शुद्ध भ्रांतिपूर्ण है। जो कोई भी ऐसे दावे करता है वो परमेश्वर को नहीं जानता है। अगर मनुष्य बाइबल को सबसे ऊपर रखता और परमेश्वर के स्थान पर बाइबल का उपयोग करता तो क्या वो फरीसियों के मार्ग पर नहीं चल रहा होता?
सही है।
यही तो फरीसियों ने किया।
फरीसियों ने परमेश्वर के विरोध में बाइबल का अनुसरण किया, उन्हें परमेश्वर का श्राप मिला। क्या यह तथ्य नहीं है?
बिल्कुल।
हाँ, ठीक है, मैं आज इस
भाइयों, आप लोगों का वार्तालाप बहुत स्पष्ट और प्रभावशाली है। कृपया थोड़ा पानी परमेश्वर
हाँ, धन्यवाद।
परमेश्वर को धन्यवाद।
परमेश्वर को धन्यवाद।
हम जब अतीत में विश्वास का पालन करते थे तो हमेशा पादरी और एल्डरों को बाइबल की व्याख्या देते सुनते थे। कई सालों तक उनको सुनने के बाद क्या हमने कभी कुछ सीखा? हमें सत्य का थोड़ा सा भी हिस्सा नहीं मिला। हमें प्रभु का कोई ज्ञान नहीं था। हमें परमेश्वर के लिए आदर तक नहीं था। महिमा मंडित करना तो छोड़ ही दीजिए।
सही है।
हम बाइबल को परमेश्वर मानते थे। ये सोचते थे सभी चीजों में पादरियों का आज्ञा पालन करना काफी है। प्रभु की आज्ञा का पालन नहीं करते थे, मनुष्यों की आराधना करते थे, उनकी आज्ञा का पालन करते थे।
सही है।
हम किस प्रकार की आस्था रख रहे हैं? ये सब क्या है?
हमें लगता था परमेश्वर लौटने पर हमें स्वर्ग के राज्य में ले जाएँगे। हम शुद्ध कल्पना में ही जी रहे थे।
वास्तव में।
सही है। अंतिम दिनों में प्रभु यीशु के न्याय का सामना करते हुए ना केवल मैं खोजने में नाकाम रहा, बल्कि मैंने परमेश्वर की निंदा की, धार्मिक फरीसियों और ईसा विरोधियों को मानता रहा। मैं बहुत लंबे समय तक परमेश्वर के विरोधी फरीसियों के पथ पर चलता रहा और एक पाखंडी फरीसी बन गया। फिर भी मुझे लगा परमेश्वर के प्रति वफादार हो रहा हूँ। मैं कितना अज्ञानी था। प्रभु में विश्वास के लिए जरूरी है कि हम प्रभु की वाणी को सुने, मेमने के पद चिन्हों का अनुसरण करें और अंतिम दिनों के मसीह के वचनों कार्यों का पालन करें। यही विश्वास का सच्चा अर्थ है। केवल इसी तरह प्रभु में विश्वास रख कोई शुद्धि उद्धार पा सकता है और स्वर्ग के राज्य में जा सकता है।
आमीन।
वरना अगर हम पहले की तरह ही पादरियों और एल्डर से धोखा खाकर उनके द्वारा नियंत्रित होते रहे तो हम ज्यादा से ज्यादा बाइबल का कुछ ज्ञान और धर्मशास्त्रों के सिद्धांत ही समझेंगे।
सही है।
सही, सही है।
हम सत्य और जीवन को प्राप्त नहीं करेंगे।
सही सही है।
और फिर पाखंडी फरीसियों की तरह बनकर समाप्त हो जाएँगे, जिन्हें परमेश्वर ने निंदा करके हटा दिया।
ये सही है। अतीत में हमने बाइबल और परमेश्वर को बराबर समझा। हमें लगा बाइबल परमेश्वर की प्रतिनिधि है। ये वास्तव में ईश निंदा थी।
वास्तव में।
वास्तव में।
परमेश्वर सृष्टि करता है, सभी चीजों के लिए जीवन का स्रोत है।
आमीन।
बाइबल हालांकि परमेश्वर की केवल गवाही है, पिछले दो चरणों का अभिलेख। बाइबल कैसे ईश्वर का प्रतिनिधित्व कर सकती है? ये कैसे मनुष्य के उद्धार में परमेश्वर की जगह ले सकती है?
वास्तव में।
हम इतने मूर्ख कैसे हो सकते हैं? हमने परमेश्वर और बाइबल को एक ही मंच पर कैसे रखा? प्रभु यीशु ने बहुत स्पष्ट कहा है, बाइबल में कोई शाश्वत जीवन नहीं है। बाइबल सिर्फ परमेश्वर की गवाही है। केवल मसीह मनुष्य को सत्य और जीवन दे सकते हैं।
आमीन।
हमें कैसे प्रभु यीशु के वचन पहले समझ में नहीं आए?
सही, सही बात है।
इन्होंने बिल्कुल सही
हाँ, ये बात बिल्कुल सही है।
सत्य के बिना हम कुछ नहीं समझ पाते हैं।
शुक्र है हमने सर्वशक्तिमान परमेश्वर के वचन सुने।
परमेश्वर को धन्यवाद।
वरना हम कभी महसूस नहीं कर पाते कि हम परमेश्वर का विरोध कर रहे हैं।
सही है।
ये कितना खतरनाक था।
सर्वशक्तिमान परमेश्वर का हर वचन सत्य है।
आमीन।
और आस्था में हमारी गलत धारणाओं और भ्रांतियों को ठीक करता है।
सही
सही है।
सर्वशक्तिमान परमेश्वर ने हमें बचा लिया।
आमीन।
सर्वशक्तिमान परमेश्वर को बहुत धन्यवाद।
सर्वशक्तिमान परमेश्वर को धन्यवाद।
धन्यवाद।
सही है, बिल्कुल सही।